राधे कृष्ण फ्रेंड्स, मेरा नाम उमा जिंदल है और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel commerce net point पर। फ्रेंड्स, आज से मैं पेपर टू कॉमर्स की फोर्थ यूनिट, जिसका नाम है व्यावसायिक वित्त, उस वो स्टार्ट करने जा रही हूँ, जिसे इंग्लिश में हम business finance भी कहते हैं। ओके, तो आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे वित्तीय प्रबंधन। वित्तीय प्रबंधन यानी कि financial management. Okay, financial management. तो देखिए, जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, वित्तीय प्रबंधन यानी कि वित्त का प्रबंध करना, वो क्या कहलाता है? वित्तीय प्रबंधन कहलाता है। ठीक है, तो ये वित्त क्या है? वित्त को आप सिंपल वर्ड्स में मनी कह सकते हैं, ठीक है, पैसा कह सकते हैं या धन, कुछ भी कह सकते हैं आप। वित्त को सिंपल वर्ड्स में मनी, पैसा या धन आप कुछ भी कह सकते हैं। ठीक है, तो एक व्यवसाय में वित्त का प्रबंधन प्रबंध करना, ठीक है, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है वित्तीय प्रबंधन। तो देखिए, वित्तीय प्रबंध का संबंध व्यवसाय की वित्तीय गतिविधियों की योजनाओं, संगठन, निर्देशन तथा नियंत्रण से होता है। तो देखिए, सिंपल प्रबंध के बारे में मैंने आपको बताया था कि प्रबंधन क्या होता है। प्रबंधन होता है योजना बनाना, संगठन, निर्देशन तथा नियंत्रण। ठीक है, तो इसीलिए वित्तीय प्रबंधन जो हो गया, वित्तीय प्रबंधन वित्त की जो गतिविधियाँ, कि वित्त का योज, वित्त की योजना बनाना, संगठन, निर्देशन तथा नियंत्रण से। ठीक है, तो इसमें वित्त का, वित्त से रिलेटेड सभी बातें की जाएंगी। यानी कि सबसे पहले वित्त का, वित्त की योजना बनाना कि हमें कहाँ कहाँ पर किस तरीके से जो है वित्त प्राप्त करना है। ठीक है, वित्त जो हमारे मनी है, पैसा है, वो हमें कहाँ पर निवेश करना है, किन कौन कौन से प्रोडक्ट्स बनाने हैं, ये सारी चीज़ें पहले हम योजना बनाएंगे। ठीक है, उसके बाद फिर संगठन उसका बनाएंगे, फिर उन डायरेक्टिंग मतलब उसको निर्देश देंगे किस तरीके से क्या काम करना है। ठीक है, फिर नियंत्रण यानी कि वो प्रोसेस जो हमने जो योजना बनाई थी वो सही तरीके से हुई या नहीं। ठीक है, तो देखिए, वित्तीय प्रबंध का संबंध उन प्रबंधकीय निर्णयों से होता है जिनमें जिनसे व्यवसाय में कोषों का उपार्जन तथा उनका प्रभावी उपयोग संभव होता है। कोषों का उपार्जन यानी कि जो हमारा वित्त है, जो पैसा है, वो कहाँ से प्राप्त किया जाए, ठीक है, और उनका जो प्रभावी उपयोग यानी कि उनको कहाँ पर लगाया जाए जिससे कि हम हमें अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो। ठीक है, तो ये सभी हम किस में करते हैं, ये सभी काम हम वित्तीय प्रबंधन के अंदर करते हैं। ठीक है, तो देखिए इसमें कौन कौन से मेनली निर्णय लिए जाते हैं। इसके अंदर सबसे फर्स्ट देखा जाता है कि किन साधनों से कोष प्राप्त किया जाए। ठीक है, कोष कहाँ से प्राप्त किया जाए, ओके। फिर उसके बाद नेक्स्ट है इन साधनों को कहाँ लगाया जाए यानी कि निवेश कहाँ किया जाए। ठीक है, उसके बाद फर्म अपने व्यापार की विवेचना, योजना तथा नियंत्रण कैसे करेगी। ठीक है, नियंत्रण की भी टेक्निक देखनी होगी कि वो सब किस तरीके से होगा। फिर फर्म फर्म का विस्तार कैसा हो, भाई किस तरीके से हम फर्म का विस्तार करें ताकि ये जो ग्रोथ करे ये बहुत जल्दी ग्रोथ करे हमारा जो व्यवसाय है। ठीक है, उसके बाद देखिए वित्तीय प्रबंध की प्रकृति। तो देखिए वित्तीय प्रबंध जो है उसका नेचर कैसा होता है। फर्स्ट है व्यावसायिक प्रबंधन का अभिन्न अंग। तो देखिए ये जो वित्तीय प्रबंध है ये व्यावसायिक प्रबंधन का अभिन्न अंग होता है, क्योंकि जब हम अपनी मनी लगा रहे हैं, ठीक है, जब हम अपनी पैसा लगा रहे हैं व्यवसाय में, तो हम सोचते हैं कि हम अपना पैसा ऐसी जगह पे लगाएँ जहाँ पर हमें ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त हो, यानी कि उसका डबल होके हमें पैसा मिले, है ना। तो जब तक हम इसका प्रबंध नहीं करेंगे, यानी कि इसकी योजना नहीं बनाएँगे कि कहाँ पर कैसे पैसा प्राप्त करें और कैसे इसका निवेश करें, तो तब तक वो काम नहीं हो सकता। तो इसलिए व्यवसायिक प्रबंधन का अभिन्न अंग कहलाता है। उसके बाद देखिए सतत प्रक्रिया, यानी कि ये जो प्रक्रिया है वह चलती रहती है, क्योंकि हमें जो वित्त है उसका डेली बेसिस पे ही काम पड़ता रहता है। एक छोटी चीज़ भी अगर हमें परचेज़ करनी है, ठीक है, तो उसके लिए भी हमें आ, पैसा चाहिए होता है, वित्त चाहिए होता है, है ना। तो इसलिए जो वित्त है वो डेली का ही काम है, कोई ऐसा नहीं है कि आज काम हमारा शुरू हुआ और कल ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है। वित्त की जो प्रक्रिया है वो चलने वाली है, ठीक है। एक बार ही हमने किसी प्रोजेक्ट पर देखा, उसका नियोजन किया, ठीक है, फिर उसका संगठन किया, उसको निर्देशन दिया, उसके बाद उसका नियंत्रण किया कि वो क्या वो सही हुआ या नहीं, तो उसके बाद फिर दोबारा से ही वो प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है कि फिर से नियोजन, फिर संगठन, फिर निर्देशन और फिर दोबारा से नियंत्रण, ठीक है। तो इसलिए ये प्रोसेस जो है लगातार इस तरीके से चलता रहता है। उसके बाद देखिए विश्लेषणात्मक। विश्लेषणात्मक यानी कि जो वित्तीय प्रबंध है इसकी जगह, इसके इसके बेसिस पर हम क्या कर सकते हैं, विश्लेषण कर सकते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास कोई दो प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है, दो प्रोजेक्ट्स हैं, तो हम उनमें विश्लेषण कर सकते हैं कि अगर हम इस प्रोजेक्ट पे पैसा लगाएँगे तो हमें कितना मिलेगा और अगर इस प्रोजेक्ट पे पैसा लगाएँगे तो हमें कितना प्रॉफिट होगा, ठीक है। ये विश्लेषण हम करके देख सकते हैं, एनालिसिस कर सकते हैं। तो उसके उसके आधार पर हम क्या करेंगे, जो हमें ज़्यादा बेनिफिट दे रही होगी जो सा भी प्रोजेक्ट, उस पर हम अपना पैसा लगा देंगे, ठीक है। तो इसलिए ये विश्लेषणात्मक भी है। उसके बाद देखिए लेखांकन से भिन्न। तो ये जो वित्तीय प्रबंध होता है ये लेखांकन से भिन्न होता है। लेखांकन यानी कि अकाउंटिंग में हम क्या करते हैं, अकाउंटिंग में हम सारी चीज़ों का रिकॉर्ड रखते हैं, है ना। जो भी हमारे खर्चे हैं या जहाँ से भी मतलब पैसा आया या कहीं पर दिया, वो सभी हम क्या करते हैं, वो सभी हम रिकॉर्ड रखते हैं। सिर्फ हम लेखांकन के अंदर रिकॉर्ड रखते हैं, लेकिन वित्तीय प्रबंध के अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम मैनेजमेंट करते हैं कि कहाँ से हमें प्राप्त करना है और कहाँ पर हमें लगाना है, राइट। उसके बाद देखिए व्यापक क्षेत्र। इसका जो क्षेत्र है वित्तीय प्रबंध का, ये काफ़ी व्यापक है, यानी कि ये हर स्टेज पर लागू होता है, ठीक है। छोटे से स्टेज से लेके बड़े स्टेज तक ये लागू होता है। तो ये इसका जो क्षेत्र होता है वो काफ़ी व्यापक यानी कि काफ़ी बड़ा होता है। उसका सिक्स पॉइंट देखिए, सभी प्रकार के संगठन में लागू, क्योंकि देखिए संगठन चाहे छोटा हो या बड़ा हो, हमें वित्त जो है हर संगठन में चाहिए, है ना। हर किसी भी संगठन में कुछ भी काम करने के लिए हमें वित्त चाहिए ही चाहिए, चाहे वो छोटा हो या फिर वो बड़ा हो। इसलिए जो वित्तीय प्रबंध है वो हर प्रकार के संगठन में लागू होता है।
उसके बाद देखिए, उपक्रम के सभी विभाग से समन्वय आवश्यक, क्योंकि देखिए उपक्रम के कोई सा भी विभाग है, चाहे वो ऊपर का विभाग है, ठीक है, और चाहे फिर वो नीचे का विभाग है, हमें वित्त हर विभाग में चाहिए होता है। ओके, हर एक विभाग में चाहिए हमें वित्त, तो इसलिए यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें समन्वय होना बहुत ही आवश्यक है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक हमें जो डिटेल्स है वो पहुँचती रहनी चाहिए, ठीक है, कोऑर्डिनेशन ज़रूरी है यहाँ पर। उसके बाद देखिए उच्च निर्णय निर्णयन में सहायक। उच्च निर्णयन में मतलब हम, जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि दो से दो प्रोजेक्ट है या कोई सा भी प्रोजेक्ट, तीन प्रोजेक्ट है, चार प्रोजेक्ट है, तो उसमें हम एनालिसिस कर सकते हैं। विश्लेषणात्मक में मैंने बताया था आपको कि उसमें हम एनालिसिस कर सकते हैं कि कौन सा जो प्रोजेक्ट है वो हमारा बेस्ट है, है ना, तो उसमें हम जो बेस्ट होगा उसमें हम अपना पैसा लगाएँगे, है ना। तो ये क्या हो गया, ये हमारा एक तरीके से उच्च निर्णय हो गया, हमारा बेस्ट निर्णय हो गया कि हम कहाँ पर अपना जो पैसा है वो लगाएँ जहाँ से हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिले। ओके, उसके बाद देखिए वित्तीय प्रबंध के कार्य अथवा क्षेत्र। तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वित्तीय प्रबंध के कार्य और क्षेत्र, कि वित्तीय प्रबंध के कार्य क्या-क्या होते हैं। वित्तीय प्रबंध का कार्य ना केवल कोषों में वृद्धि करना है बल्कि विस्तृत रूप में कोषों का प्रबंध भी करना है ताकि फर्म इनका उपयोग कुशलता से करे। यानी कि सिर्फ हमें कोषों में मतलब बढ़ाना ही हमारा वित्तीय प्रबंध नहीं होता, बल्कि कोषों का प्रबंध भी करना कि कहाँ से हमें पैसा चाहिए। अब देखिए मान लीजिए कि हम बड़े, बहुत बड़े लेवल पे कोई काम करने जा रहे हैं, ठीक है, जहाँ पे करोड़ों रुपया लगना है, जहाँ पे बहुत बड़ी सं, आ, मतलब बहुत बड़ी संख्या में पैसा लगना है, तो कोई भी मतलब एक पर्सन होता है अकेला, तो उसके पास इतना पैसा नहीं होता है ना, तो इसलिए उसको क्या करना पड़ता है, उसको कोषों से मतलब अलग-अलग जगह से पैसे प्राप्त करने पड़ते हैं जिससे कि वो अपना काम स्टार्ट कर सके। तो होते हैं ना कंपनी के शेयर्स, डिबेंचर्स, इस तरीके से, है ना, तो वो सभी कोषों के साधन होते हैं हमारे, तो वहाँ से हमें कोषों का प्रबंध करना होता है। तो इसलिए सिर्फ वित्तीय प्रबंध का कार्य कोषों में वृद्धि करना नहीं है, बल्कि कोषों का प्रबंध करना भी है, ठीक है। तो इसलिए जो वित्तीय प्रबंध है उसके दो मुख्य निर्णय होते हैं। फर्स्ट होता है निवेश निर्णय और सेकंड होता है वित्तीय निर्णय। निवेश निर्णय यानी कि इसका अर्थ है फर्म में उपलब्ध कोषों का निवेश कहाँ पर तथा किस प्रकार किया जाए। तो मैंने आपको बताया था कि अपना पैसा जो अपनी मनी कहाँ पर लगाई जाए कि जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जो है हमें प्रॉफिट मिल सके, ठीक है। तो निवेश निर्णय के अंतर्गत सिर्फ हमें यही नहीं देखना होता, बल्कि इसके अंदर और भी कई निर्णय लिए जाते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहला जो निर्णय होता है वो होता है कार्यशील पूंजी का प्रबंध भी इसके अंदर किया जाता है, ठीक है। कार्यशील पूंजी आप सभी को पता होगा, कार्यशील पूंजी यानी कि वर्किंग कैपिटल, यानी current assets minus current liabilities जो होती है वो हमारी वर्किंग कैपिटल होती है, ठीक है।
तो इसके अंदर सबसे पहले कार्यशील पूंजी का प्रबंध किया जाता है, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर पूंजी बजटिंग संबंधी निर्णय लिए जाते हैं, कैपिटल बजटिंग, ठीक है। कैपिटल बजटिंग इन सब के बारे में हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे, जब और भी वीडियोस आएंगी तो इन सभी के बारे में मैं आपको आगे डिटेल में पढ़ाऊंगी, ठीक है। उसके बाद पूंजी बजटिंग संबंधी निर्णय। उसके बाद देखिए थर्ड होता है विलय पुनर्गठन, विलय पुनर्गठन तथा विनिवेश का प्रबंध। विलय पुनर्गठन क्या है? तो विलय देखिए, विलय होता है जब मतलब कोई आ, दो कंपनी मिलकर की एक बन जाती हैं, है ना, तो वो क्या होती है? विलय। उसके बाद पुनर्गठन यानी कि जब हम अपनी कंपनी को दोबारा से मतलब बेसिक से स्टार्ट करते हैं तो वो होता है पुनर्गठन, ठीक है। तो इन सब के भी इसके अंदर निर्णय लिए जाते हैं। उसके बाद देखिए, और इसके अंदर क्रय या पट्टे संबंधी निर्णय भी लिए जाते हैं। क्रय या पट्टा, क्रय या पट्टा मतलब मान लीजिए कि हमें आ, कोई प्रोजेक्ट मिला है, ठीक है, जिसके लिए हमें कोई मशीनरी परचेज़ करनी पड़ेगी, ठीक है, कोई मशीनरी हमको परचेज़ करनी है, तो हम ये देखते हैं कि इस मशीनरी को हम परचेज़ करेंगे तो हमें कितना मतलब हमें खर्चा वगैरह आ जाएगा, है ना। और पट्टा यानी कि किराया, अगर हम इस मशीनरी को किराए पर ले लें तो उसके थ्रू हमें कितना बेनिफिट मिल रहा है, तो जो बेस्ट लगेगा, यानी कि अगर हम मशीनरी को परचेज़ करना हमें बेस्ट लगेगा कि अगर भाई ये फ्यूचर में भी हमारी हो जाएगी, किराए पे अगर हम मशीनरी ले लें तो वो तो हमारा किराया तो चला जाएगा, लेकिन जो हमारी मशीनरी है वो भी वापस चली जाएगी साथ में, है ना, क्योंकि वो हमने किराए पे ली है, रेंट पे ली है। तो इसलिए यहाँ पर ये भी देखा जाता है निवेश निर्णय के अंतर्गत कि जो हमारी कोई भी जो मतलब एसेट है, फिक्स्ड एसेट है, उसको हम क्रय करें या उसको हम रेंट पे लें, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर प्रतिभूति संबंधी तथा पोर्टफोलियो प्रबंध आदि निर्णय भी लिए जाते हैं, ठीक है। ये प्रतिभूति और जो पोर्टफोलियो का टॉपिक है ये भी बड़ा है, तो इसको मैं आपको आगे बताऊंगी, ठीक है। तो अब आपको मैंने बता दी कि निवेश निर्णय के अंतर्गत कौन-कौन से निर्णय लिए जाते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम वित्तीय निर्णय पर। सेकेंड है हमारा वित्तीय निर्णय। वित्तीय निर्णय क्या होता है? इसका अर्थ है फर्म के लिए कोष कहाँ से उपलब्ध किया जाए। निवेश निर्णय था कि कहाँ पर हम अपना जो पैसा है वो कहाँ पर लगाएं, और वित्तीय निर्णय का अर्थ है कि हमारा जो फर्म है उसके लिए कोष कहाँ से प्राप्त किया जाए, ठीक है। तो इसके अंदर इसके अंदर होता है कि देखिए बहुत सारे कोष प्राप्त करने के काफ़ी सारे साधन होते हैं, जैसे शेयर्स हो गए, ठीक है, डिबेंचर्स हो गए, और शेयर्स, डिबेंचर्स और वो बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है? और इस तरीके से और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जिनमें से हमें देखना होता है कि भाई इसमें से हम कौन से साधन से अपना जो है कोष प्राप्त करें, क्योंकि ये सभी चीज़ें जो होती हैं ये काफ़ी सारी चीज़ों से प्रभावित होती हैं, जैसे कि कोष की लागत, ऋण पूंजी, है ना, और करों का क्या प्रभाव है, मतलब टैक्स वगैरह किस पे कितना पे करना पड़ेगा, ब्याज दर कितनी है, है ना। तो ये सभी चीज़ें जो है काफ़ी चीज़ इस पर डिपेंड करती है। तो इसलिए वित्तीय निर्णय के अंदर हमें ये देखना होता है कि हम कहाँ से कौन से साधन से अपना कोष जो है वो प्राप्त करें, ठीक है। इसके अंदर एक चीज़ और आती है, वो है लाभांश संबंधी निर्णय। लाभांश संबंधी निर्णय यानी कि कि मान लीजिए कि कोई कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, मान लीजिए कंपनी को वन लाख रुपीज़ प्रॉफिट हो रहा है, तो ये देखना कि क्या सारा जो है पूरा जो पैसा जो लाभांश है क्या वो सारा मतलब जो हमारे शेयरधारी हैं उनको सारा का सारा लाभांश जो है वितरित कर दिया जाए या इसमें से कुछ प्रतिधारित आय के रूप में रखा जाए। प्रतिधारित आय यानी कि रिटेन्ड अर्निंग्स, क्या कुछ हमारा जो पैसा है वो रिटेन्ड अर्निंग्स के रूप में रखा जाए जिससे कि हम उसको दोबारा अपने व्यवसाय में लगा सकें, उस पैसे को दोबारा अपने व्यवसाय में लगा सकें, ठीक है। तो इन सभी का निर्णय भी हम किसके अंदर करते हैं, वित्तीय निर्णय के अंतर्गत हम करते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.